Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे concept of marked price and discount. तो ध्यान समझिएगा, यहाँ पर तीन टर्म्स होते हैं, ठीक है। जब भी हम Marked Price और Discount की बात करेंगे तो तीन टर्म्स हमेशा आएंगे। वो क्या आएगा? Cost price, marked price and Selling price. तो हम यहाँ पर ध्यान समझते हैं। मान लीजिए आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा, पहले पहले आपने क्या किया, एक प्रोडक्ट खरीदा। जब खरीदेंगे तो जिस प्राइस पे खरीदेंगे ना उसको बोलेंगे Cost price, ठीक है। जब आप खरीदेंगे तो एक्चुअली क्या होगा कि इस, इस प्रोडक्ट पर कोने में या कहीं पर भी एक Marked Price रहेगा। एक जो है क्या रहता है, M.P रहता है, Marked Price. और ये जो Marked Price रहता है वो यही रहता है, ठीक है। तो ये Marked Price जो बनाया जाता है ना वो हमेशा सीपी से अधिक बनाया जाता है, मतलब कि सीपी से हमेशा ग्रेटर होता है Marked Price, ये ध्यान रहे। इसका मतलब कि यदि ग्रेटर रहेगा M.P सीपी से, तो इसका मतलब कि कुछ इसमें जोड़ेंगे तभी तो ग्रेटर रहेगा। इसका मतलब कि उसी को जो जोड़ेंगे ना उसी को बोलते हैं हम लोग को Profit, Profit परसेंट। कुछ Profit परसेंट बढ़ा करके सीपी से M.P बनाया जाता है, ठीक है। और M.P जब बन जाता है उसके बाद जब हम शॉप, मतलब कि जब हम खरीद करके उसे जब बेचते हैं किसी और को, तो कभी-कभी क्या करते हैं कि M.P पर ही बेच देते हैं, मतलब कि जितना भी उस प्रोडक्ट पर जितना Marked Price रहता है उसी पर बेच देते हैं customer को, तो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। और वह जितना भी फ़ायदा है वो Profit परसेंट जितना भी बढ़ा करके यहाँ पर आया रहेगा सीपी में से, सीपी में जितना भी बढ़ा करके Profit परसेंट बनाया गया होगा M.P, उतना Profit परसेंट, उतना Profit जो है हमें हो जाएगा। क्लियर है यहाँ पर। अब यदि ऐसा भी होता है कि हम प्रोडक्ट को बेचने के लिए Discount दे देते हैं, Discount मतलब कि छूट दे देते हैं या फिर रिबेट बोल दे, बोलते हैं उसको, रिबेट दे देते हैं, छूट देते हैं किसको, customer को। जब हम Discount देंगे तब बनेगा रियल एसपी, तब बनेगा, ये इसको बोलेंगे Selling price, ये है आपका Selling price, ठीक है। तो हम जो पढ़ रहे हैं अभी ना इस समय, जिस एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे इसको पढ़ करके, उस एक्सरसाइज में Selling price मतलब कि Marked Price रहेगा ही रहेगा, और Marked Price के बाद हम Discount देने के बाद ही Selling price निकालेंगे। मतलब कि इसमें बस वही केस डिस्कस होगा जब shopkeeper जो है Discount दे करके बेच रहा है, मतलब Marked Price पे नहीं बेचेगा बल्कि Discount दे कर बेचेगा। खरीदा तो वो इतने में है, ठीक है, खरीदा तो वो सीपी पर है, लेकिन वो बेचेगा इतने पे, मानता हूं मैं, मतलब कि इस पे बेचेगा, एसपी पे बेचेगा Selling price पर, लेकिन बीच में M.P भी एक आ जाता है Marked Price. तो Marked Price ही बताता है कि Marked Price में, Marked Price से कितना कम करके बेचेगा ये, ठीक है। तो जैसे कि मैं एक एग्जांपल यहाँ पे दूं तब आप एकदम अच्छे समझ पाएंगे और अच्छे से रिलेट कर पाएंगे।
जैसे कि मान लीजिए आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा और वो खरीदा हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है। उसके बाद आपने जो हंड्रेड रुपीज़ हंड्रेड रुपीज़ में खरीदा तो Marked Price उस प्रोडक्ट पे था one hundred twenty rupees, let suppose. तो इसका मतलब वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ होने का मतलब क्या हुआ, कितना परसेंटेज अधिक है ये, तो ट्वेंटी परसेंट अधिक है। ट्वेंटी परसेंट कैसे पता लगा कि ट्वेंटी परसेंट ये अधिक है? ट्वेंटी परसेंट अधिक इसलिए है क्योंकि हंड्रेड रुपीज़ ये है और हंड्रेड रुपीज़ से ये ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है, है कि नहीं। अब देखिए यदि वो Marked Price वन हंड्रेड ट्वेंटी है, मतलब उस प्रोडक्ट पे लिखा हुआ है वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़, यदि इसी प्राइस पर यदि बेच दिया शॉपकीपर ने customer को, तो शॉपकीपर को ट्वेंटी परसेंट का फायदा हो जाएगा, मतलब कि बीस रुपये का फायदा हो जाएगा, ट्वेंटी रुपीज़ का। तो यहाँ पर, यहीं पर हम लोग क्या करते हैं, गेन निकाल लेते हैं यहीं पर, ठीक है। गेन निकालने का मतलब हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी में से माइनस कर देंगे और हंड्रेड रुपीज़, तो आपका निकल जाएगा ट्वेंटी रुपीज़। ये आपका गेन है। और यहाँ पे आप गेन परसेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, गेन परसेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, गेन जितना गेन रहता है उसमें क्या करते हैं, सीपी से डिवाइड करके मल्टीप्लाई कर लेते हैं हंड्रेड से, that's it. और ये बन जाता है एक फार्मूला। तो यहाँ भी कैलकुलेट करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट निकल जाएगा, बिल्कुल निकल जाएगा। लेकिन यहाँ पर हमें Discount देने के बाद एसपी यहाँ पर बेच रहा है, न कि इस तरीके से, इसीलिए हम इसको हटा देते हैं, इसकी हमें काम जरूरत नहीं है और हमें यहाँ पर नहीं निकालना, बल्कि हमें यहाँ देखना है कि जब हम इस एसपी पर बेचेंगे, मतलब Discount देने के बाद बेचेंगे, तब उसको कितना मतलब कितना मतलब उसका Selling price होगा, ये कैसे निकालेंगे, ये समझना है। तो अब मान लीजिए कि एमपी उसका हो गया 120, अब वो कहा कि ठीक है मैं 120 में नहीं बेचूंगा, ठीक है। देखिए खरीद, फिर, फिर से मतलब शुरुआत कर लेते हैं, एक बार समझ लेते हैं शुरू से। हंड्रेड रुपीज़ में उसने खरीदा है और उस प्रोडक्ट पर वन ट्वेंटी रुपीज़ लिखा हुआ है। तो जब उस प्रोडक्ट पर वन ट्वेंटी लिखा हुआ है तो वह यदि customer को कुछ सोच रहा है कि मैं छूट दूंगा, तो वह सोच रहा है कि मैं टेन परसेंट का Discount दे देता हूँ। टेन परसेंट का क्या करता हूँ, Discount. यदि वो टेन परसेंट का Discount देगा customer को तो होगा क्या, Discount देने का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। Discount का मतलब होता है वन ट्वेंटी में से माइनस कर देगा, मतलब ये मैं कह रहा हूं कि एमपी में से जो भी Marked Price है उसमें से माइनस कर देगा एमपी का, एमपी का ही Discount परसेंट निकाल करके, ठीक है। मतलब एमपी में से यदि हम एमपी का Discount परसेंट निकाल लेंगे तो ये जो मिलेगा ना वही मिलेगा एसपी, Selling price. तो ये टेन परसेंट Discount देने का मतलब ये होता है कि हम एमपी में एमपी का टेन परसेंट निकालेंगे और जो भी आएगा वह एमपी में से माइनस कर देंगे। तो इसी को बोलते हैं हम लोग Selling price. तो जो निकलेगा वो निकलेगा Selling price. इसका मतलब कि हम लिख सकते हैं ऐसे, S P equal to इतना, और हम यहाँ पे यदि कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा, देखिए 120 क्या है, एमपी है यहाँ पर, माइनस कर देंगे एमपी में, एमपी का ही 10% का Discount निकाल करके, मतलब 10% मतलब कि 10% लिख देंगे ऐसे। अब सॉल्व कर लेते हैं तो देखिए क्या मिलेगा, वन टू में से वन ट्वेंटी में से माइनस करेंगे 120 का 10% मतलब ten upon hundred, zero zero cancel होगा यहाँ पर और ये जीरो इससे कैंसिल होगा, और यहाँ मिलेगा ट्वेल्व रुपीज़, मतलब मिलेगा आपको वन ट्वेंटी से माइनस ट्वेल्व मीन्स मिलेगा वन हंड्रेड एट। तो वन हंड्रेड एट रुपीज़ जो मिला ना, ये है आपका एस पी Selling price. तो यदि वो 108 में बेचेगा छूट दे करके 10%, तो अब कितना फायदा होगा इसको, 10% का यदि रिबेट कर दिया, घटा दिया इसमें से, तो अब फायदा हुआ केवल एट रुपीज़ का। क्यों एट रुपीज़ का फायदा हुआ केवल? क्योंकि वो खरीदा कितने में है, सीपी यहाँ पर है हंड्रेड रुपीज़, और हंड्रेड रुपीज़ खरीदा है और बेचा कितने में, वन हंड्रेड एट रुपीज़ में। इसका मतलब कि उसे एट रुपीज़ का फायदा हुआ, एट रुपीज़ का Profit हुआ। तो ऐसे आप Profit भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर यदि आप Profit परसेंट निकालेंगे तो आप क्या करते हो, Profit परसेंट निकालते समय एसपी में से माइनस करते हो सीपी, अपान सीपी करते हो और फिर मल्टीप्लाई कर देते हो हंड्रेड से। ये फॉर्मूला बनता है जो कि हम पढ़ चुके हैं ये फॉर्मूला, ठीक है। तो एसपी कितना था, 108 हो गया। यहाँ पर सॉल्व करोगे तो आपका कैलकुलेट भी हो जाएगा। सो 108 करोगे माइनस सीपी कितना है, 100 है, अपान करोगे फिर 100 से इंटू कर दोगे यहाँ पे 100, कैंसिल आउट हो गया, और 108 में से यदि माइनस करोगे 100 तो कितना मिलेगा, 8। मतलब 8% का क्या हुआ, Profit हो गया किसको, customer को, इस तरीके से। तो यहाँ से आपको समझ में आ रहा होगा कि इसमें रिलेशंस क्या होते हैं, क्या एक्चुअली होता है यहाँ पर। तो मैं आपको अब बताना चाहता हूँ फार्मूला, ठीक है, जो यूज होगा सॉल्व करने के लिए क्वेश्चंस। तो मैं सब कुछ इरेज कर देता हूँ, अब ध्यान से समझिएगा। देखिए, यदि आपका यहाँ पर एमपी दिया हुआ है, Marked Price और एसपी दिया हुआ है, तो हमेशा इसके बीच में एक Discount होता है। हमेशा समझ जाइए कि इसके बीच में जो है एक Discount जरूर दिया गया होगा, Discount परसेंटेज। एमपी जब रहेगा Marked Price तो Discount देने के बाद ही Selling price बनेगा। इसका मतलब ये हुआ कि आप एसपी चाहोगे ना कि एसपी निकाल, निकाल, निकालना चाहोगे आप, तो एमपी में से क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा एमपी का Discount परसेंट, मतलब कि Discount परसेंटेज को लिख देते हैं अपान हंड्रेड, ठीक है। Discount परसेंट मतलब कि Discount अपान हंड्रेड, ओके। ये फार्मूला बन जाता है। मतलब एमपी में से माइनस करेंगे एमपी का, एमपी का मतलब क्या होगा, मल्टीप्लाई, मतलब कि Discount परसेंट ऑफ एमपी, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसमें से माइनस करेंगे, एमपी में से माइनस करेंगे एमपी का Discount परसेंट निकाल करके, तो जो मिलेगा वही मिलेगा एसपी। और यहाँ पर यदि हम दोनों में से एमपी कॉमन ले लें तो क्या मिलेगा, एमपी यदि कॉमन ले लें तो मिलेगा यहाँ पर वन माइनस, यहाँ मिलेगा Discount परसेंट अपान हंड्रेड, इतना मिल जाएगा। और यदि हम इसका एलसीएम लेकर सॉल्व कर रहे हैं तो क्या मिलेगा, एमपी तो रहेगा ही, यहाँ पे मिल जाएगा हंड्रेड एलसीएम और वन हंड्रेड या हंड्रेड, हंड्रेड यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड माइनस, और Discount परसेंट तो यहाँ पर रहेगा क्योंकि हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे Discount मिलेगा, मतलब कि मिल जाएगा Discount परसेंटेज अपान हंड्रेड। मतलब ये बन गया आपका फार्मूला एक, मतलब कि एसपी निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एमपी में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा hundred minus discount percent upon hundred से। तो आपको कुछ समझ में आ रहा होगा, कुछ ऐसा लग रहा होगा कि ये तो कुछ रिलेटेड है पिछले वाले जो फार्मूला हमने पढ़े थे उससे। मतलब आप जो पढ़े थे ये वाला ना, आप जब लॉस परसेंट दिया रहता था, लॉस परसेंट, तो क्या करते थे, एसपी बराबर आप लिख देते थे ऐसे CP multiplied by hundred minus loss percent करते थे ना आप, लॉस परसेंट अपान हंड्रेड, ऐसा करके निकालते थे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है बस ऐसे होता है। तो यहाँ पर एक्चुअली क्या हो रहा है ना, ये वाली जो बात है वो तो सीपी और एसपी पता रहेगा तब केवल होगा लॉस परसेंट और गेन परसेंट निकालने के लिए। लेकिन यहाँ पर Discount जब दिया रहेगा तो Discount के केस में हम इसका यूज करेंगे, इस फार्मूले का। तो ये पहला फार्मूला हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर फर्स्ट फार्मूला हमने डिस्कस कर लिया है। दूसरा फार्मूला ये है कि Discount किसके बराबर होता है, Discount हम कैसे निकालेंगे, Discount मतलब कितना वैल्यू के बराबर होगा। तो Discount बराबर होता है जब एमपी में से जब माइनस कर देते हैं एसपी, तो जो वैल्यू निकलती है, जो भी मतलब Marked Price होगा उसमें से माइनस करेंगे Selling price, जो भी निकलेगा उसी को बोलते हैं Discount, उतना Discount हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल ही, और जब Discount का परसेंटेज निकालना हो तो थर्ड फार्मूला आ जाता है, और वो थर्ड थर्ड फार्मूला क्या कहता है कि Discount जब निकालेंगे, Discount परसेंटेज यहाँ पर, तो हम निकालते हैं इस तरीके से। ऊपर क्या लिखते हैं, ऊपर लिखते हैं Discount, और एक बात ध्यान रखिएगा, हमेशा Discount जो है Marked Price पर ही निकाला जाता है, एकदम याद कर लीजिए। Discount जब निकाला जाता है तो Marked Price पर निकाला जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि Marked Price जो एमपी है, एमपी की वैल्यू Discount के नीचे रहेगी। मतलब Discount परसेंटेज का फॉर्मूला जो होगा वो इस तरीके से होगा, Discount अपान एमपी।
into hundred. तो ये जो फार्मूला है यही है Discount परसेंटेज का। तो यहाँ पर Discount कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, फिर से दोहरा रहा हूँ आपको, एमपी रहेगा नीचे, मतलब कि हमेशा एमपी पर ही निकालेंगे Discount परसेंटेज। जैसे हम लोग क्या करते थे यहाँ पर, जैसे मैं आपको बता दूं, पहले जो फार्मूला हम लोग पढ़े हुए हैं, गेन परसेंट निकालने के लिए क्या करते थे, करते थे हम लोग गेन अपान सीपी इंटू हंड्रेड, ऐसा करते थे ना। तो यहाँ पर हमेशा सीपी पर कैलकुलेट करते हैं गेन, ठीक है, या फिर लॉस परसेंट भी क्या करते हैं, लॉस परसेंट भी क्या करते हैं, लॉस यहाँ पर करते हैं लॉस अपान, यहाँ पर सीपी हमेशा नीचे रहता है, मतलब कि लॉस भी कैलकुलेट करते हैं सीपी पर ही। लेकिन यहाँ पर जब Discount परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो हमेशा एमपी पर करेंगे, ये याद रखिए, Marked Price ही नीचे रहेगा, discount over marked price into hundred, ये याद रखिए। ये फॉर्मूला हो गया हमारा। तो इसी फॉर्मूले में हम थोड़ा सा बढ़ा करके लिख सकते हैं। देखिए Discount की वैल्यू क्या होती है, ये एमपी माइनस एसपी, तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग MP minus SP upon MP multiplied by hundred. ये जो फॉर्मूला बना हुआ है यही है आपका ऑप्टिमल फार्मूला जो आप यूज करेंगे Discount परसेंटेज का कैलकुलेशन के लिए, ठीक है। तो फार्मूला जब देखिए, अब अब यहाँ पर समझना क्या है हमें कि क्वेश्चन जब आएगा तो क्वेश्चन में कैसे हम सोचेंगे, क्या करेंगे। तो खैर हर क्वेश्चन में तो अलग-अलग तरीके से पूछा रहता है, लेकिन मैं आपको एक जनरल व्यू बता देता हूं कि हमेशा यही सीक्वेंस होगा। मतलब सीपी के बाद सीपी में आप कुछ प्लस करोगे, कुछ प्लस Profit करोगे, कुछ Profit परसेंट, तभी एमपी आएगा, और एमपी में से कुछ घटाओगे, मतलब Discount परसेंट कुछ माइनस करोगे, तभी आएगा एसपी। ये बस याद रखना आप। और यहाँ से इस रिलेशन से जो है आप सारे फार्मूला क्रिएट कर सकते हो, या फिर फार्मूला बना सकते हो, या यहाँ से डायरेक्ट आप गेन परसेंट लॉस परसेंट निकाल सकते हो, क्योंकि आपको सीपी पता रहेगा और गेन पत, एसपी पता रहेगा, तो यहाँ से आप निकाल सकते हो लॉस परसेंट या गेन परसेंट, या लॉस या गेन, सब कुछ निकाला जा सकता है। और Discount बस यहाँ पे बीच में आ गया है, एमपी बीच में आ गया ये Marked Price, इस कारण से यहाँ पे Discount परसेंटेज का कंसेप्ट भी एक इंट्रोड्यूस हो गया है, ठीक है, अंदर यहाँ पर। तो हम ये समझ चुके हैं कि कैसे क्या करेंगे। अब जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आप तो उसमें आसानी से समझ में आ जाएगा, ओके। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पर मैं जो बताना चाहता हूँ, और कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए Marked Price में। तो thank you so much for watching, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Thank you so much, bye.